गुड इवनिंग फ्रेंड्स तो अभी अभी जो है लेटेस्ट न्यूज आया आपका कि JSSC CGL का जो है ऑफिशियल न्यूज़ जो है सो आपका बाहर आ गया यहाँ पे है। आप JSSC का ऑफिशियल वेबसाइट में जा कर के आप जो नोटिस आया हुआ है एग्जाम से रिलेटेड, यानी कि अब एग्जाम जो है 28 और 4 फरवरी को ये आपका फाइनल आया हुआ है यहाँ, ठीक है। यानी कि अब एग्जाम जो है सो 28 और 4 फरवरी को आएगा। अभी हम आपको कुछ देर पहले बताए थे कि एग्जाम 70 और 30 परसेंट है, लेकिन आयोग की तरफ से ये बताए थे आपको कि एक से दो दिन के अंदर में आपका नोटिस आ जाएगा यहाँ पे। तो फाइनली जो है सो आयोग ने एक नोटिस के माध्यम से आज का ये अपडेट है आपका है, अभी अभी तुरंत जो है सो नोटिस आया हुआ है कि आयोग ने एग्जाम को कंफर्म कर दिया, यानी JSSC CGL का एग्जाम अब जो है लग रहा है कि एग्जाम बहुत जल्द जो निर्धारित समय है 28 और 4 फरवरी को होगा। जो अटकलें चल रही थी आज के न्यूज़पेपर में आप देख रहे थे कि एग्जाम अब नहीं हो पाएगा, संभावना नहीं सीट मैट्रिक्स को लेकर के, इसको पूर्ण विराम देते हुए आयोग ने इसका एक डेट जो है सो जारी कर दिया, यानी कि एकदम फाइनल डेट बता दिया कि इसी डेट में जो डेट हम आपको दिए हुए हैं उसी डेट में आपका एग्जाम होगा, आप निश्चिंत होकर के तैयारी कीजिए। देखिए आयोग ने क्या कहा, देखिए ये जो है आज के डेट में आया हुआ है और कुछ देर पहले आपका आया हुआ है कि नौ एक दो हज़ार चौबीस का एक आपका यहाँ पे आवश्यक सूचना देखिए नंबर बारह यहाँ पे है, और ये झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा विज्ञापन संख्या आपको पता है कि दस दो हज़ार तेईस ग्यारह दो हज़ार तेईस जो यहाँ पे है, झारखंड सामान्य स्नातक योग्यता संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 यानी कि JSSC CGL का जो है उससे रिलेटेड यहाँ पे आपका जो अभी आप देख रहे थे कि कल के दिन में जो है स्टूडेंट जो है आयोग गए हुए थे, बात किए थे कि एग्जाम को लेकर के कंफर्मेशन डेट मांग रहे थे यहाँ पे। तो अब यहाँ पे क्या देखिए, यहाँ पे दिया हुआ है कि झारखंड सामान्य स्नातक योग्यता धारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का आयोजन दिनांक 28 एक 2024 यानी रविवार एवं दिनांक चार दो दो हज़ार चौबीस यानी रविवार, यानी दोनों एग्जाम रविवार को होगा। एक जनवरी में 28 जनवरी को है, एक चार फरवरी को जो डेट निर्धारित किया गया था इसी डेट में होगा। यहाँ पे को राज्य के विभिन्न जिलों में अवस्थित परीक्षा केंद्रों में किया जाएगा। ये आयोग के द्वारा यहाँ पे स्पष्टीकरण आपका एक नोटिस आ गया, ठीक है। अब इससे रिलेटेड हम लोग ये जानेंगे कि प्रवेश पत्र कब से डाउनलोड कर पाएंगे, तो इसका भी इन्होंने बताया कि परीक्षा में सम्मिलित होने हेतु प्रवेश पत्र डाउनलोड करने का लिंक आयोग के अधिकृत ऑफिशियल जो वेबसाइट है W W dot J S S C dot N I C dot in पर यथाशीघ्र प्रकाशित किया जाएगा, ठीक है। तो ये हस्ताक्षर यहाँ पे किया हुआ परीक्षा नियंत्रण का, तो आप अभी तुरंत जाइए जाकर के JSSC ऑफिशियल वेबसाइट में, JSSC का ऑफिशियल वेबसाइट में, वहाँ पे अभी जो है सो लेटेस्ट न्यूज़ JSSC CGL का ये अपडेट कर दिया गया है कि एग्जाम को लेकर के जो अटकलें चल रही थी, जो अलग अलग न्यूज़पेपर के माध्यम से आ रहा था कि अब एग्जाम जो है सीट मैट्रिक्स उपलब्ध नहीं है और अब जो है सो एग्ज़ाम जो कंडक्ट करेगी एजेंसी वो एग्ज़ाम लेने की तैयारी में नहीं है, तो इस पर पूर्ण विराम लगते हुए अब जो है आयोग ने एक तरह से बता दिया यहाँ पे नोटिस के माध्यम से कि एग्ज़ाम लेने के लिए वो पूरी तरह से तैयार है, स्टूडेंट भी अपनी तैयारी को पुख्ता करें।
अपनी किसी भी तैयारी में किसी भी प्रकार से कमी ना रखें, ठीक है। एग्ज़ाम अब लग रहा है कि हंड्रेड परसेंट एग्ज़ाम हो जाएगा आपका, ठीक है। ये अब यहाँ पे किंतु परंतु का बात नहीं, अब किसी चीज़ को देखने की ज़रूरत नहीं है, कोई न्यूज़ पेपर न्यूज़पेपर चाहे, और जब भी हम पहले भी आपको बता रहे थे कि किसी भी खबर के लिए जो है आप जो है एकदम हंड्रेड परसेंट जे का ऑफिशियल वेबसाइट पर आप निर्भर रहिए, क्योंकि वही एग्ज़ाम आपका कंडक्ट कराएगी। कैसे करना है कैसे नहीं करना है ये आयोग को ही तय करेगी, ठीक है। इधर हल्ला करते रहेगा लेकिन आपको पता है कि आयोग ही फिक्स करेगी। तो आज जो है आयोग ने फाइनली जो है सो डेट आपको बता दिया कि 28 तारीख को और जो हमारा चार फरवरी को हम आपको डेट दिए हैं ये फाइनल डेट है, इसी डेट में हम एग्जाम लेंगे। और आज जो है आपका एक नोटिस के माध्यम से आपको स्पष्ट कर दिया, ठीक है। तो अब जो है आपको और मतलब कहीं दिग्भ्रमित होने का काम नहीं है कि जो पेपर में आज दिया हुआ था दैनिक भास्कर में उसे लेकर टेंशन नहीं है, क्योंकि देखिए एक तरफ में जहाँ दैनिक भास्कर ने आपको पता है कि दिया था एग्जाम नहीं होने की संभावना है, वहीं पर प्रभात खबर में आज के दिन में ही दिया था कि एग्जाम यहाँ पे होगी, ठीक है। तो आप किसको लीजिएगा जा करके, आज आयोग ने सभी को एक तरफा करके अब हम बता दिया कि हम एग्जाम लेने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। आप JSSC का ऑफिशियल वेबसाइट में जा करके आप इसको सर्च करके देख लीजिए कि आज का नोटिस है, ये बिल्कुल फेक नहीं है, ये आप जा करके ऑथेंटिक है। ये आप ऑफिशियल, ये आप लास्ट में आपको लगा देते हैं अंत में, वीडियो के अंत में ये आपको ये जो नोटिस आया हुआ है इस नोटिस को हम इसको अटैच कर देंगे। आप अगर JSSC ऑफिशियल वेबसाइट में जाना चाहते हैं तो आप JSSC का ऑफिशियल वेबसाइट में जा कर के आप नोटिस को डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। और अगर साथ में अगर इस चैनल में आप पहली बार हैं तो इस चैनल को आप लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, दोस्तों को शेयर कर जल्दी से जल्दी शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इसकी जानकारी मिल पाए और अपनी तैयारी जो है सो हंड्रेड परसेंट दे सकें। क्योंकि अभी जो ये चल रहा था यहाँ पे कि एग्ज़ाम अब नहीं होगा, इसके कारण जो है क्या आपको पता है कि कई स्टूडेंट अब छोड़ चुके थे तैयारी, क्योंकि उनको लग रहा था कि अब तीन महीना या चार महीना के बाद अब एग्ज़ाम होगा, अब अभी एग्ज़ाम लोकसभा के बाद ही एग्ज़ाम होगा, तभी तैयारी करके क्या करेंगे। इसलिए अब जो है आपको तैयारी अपना हंड्रेड परसेंट देना यहाँ पे, एग्ज़ाम आपका नियत समय में हो जाएगी, ठीक है। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और चैनल में अगर पहली बार हैं, फिर से रिक्वेस्ट कर रहे हैं तो चैनल को आप ज़रूर जो है सो सब्सक्राइब कर लिए। और साथ में अगर मैथ्स की आपको क्लास करनी है तो मैथ्स इसमें जा कर के आपका झारखंड जो आपका झारखंड यहाँ पे टीचर के लिए यहाँ पे हो रहा है और हाई स्कूल के लिए, इसके लिए आपको क्लास कराई जा रही है। Thank you.